So welcome back to free era. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या Manoj Dey ने एक बार फिर से sourav joshi को TROLL किया है और Armaan Malik ने क्या कुछ रिप्लाई किया है लक्ष्य को। और साथ ही आपको बता दूं कि जो भी लोग मेरे को कल बोल रहे थे कि भाई ये स्क्रीनशॉट फन के लिए तो नहीं डाला है, मतलब कि एडिट करके तो नहीं डाला है, तो मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा रहा हूँ जहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हो अभी के टाइम पर उन्नीस हजार चार सौ छिहत्तर डॉलर कंप्लीट हो चुका है। और इस वीडियो के लास्ट में जब आप ग्राफ देखोगे तो अर्निंग कैसे हुआ है, तो मतलब कुछ कंटेंट एकदम से वायरल हुए जिसकी वजह से इतना इनकम जनरेट हुआ है। और अब की बार का हमारे हाईएस्ट अर्निंग है क्योंकि इस महीने में हमारे कुछ वीडियो एकदम से वायरल हो गए थे, जैसे कि आप स्पाइक देख सकते हो ग्राफ में। तो इतना अर्न मैंने कैसे किया यूट्यूब से, ये मैं आपको बताने वाला हूँ दो लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट होने पर। तो जितने भी लोग नए हो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, अपने सारे दोस्तों में शेयर कर दो, जल्दी से जल्दी दो लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाने हैं। तो चलिए हमारी पहली अपडेट के बारे में बात ले चुकी है Armaan Malik के बारे में। तो Armaan Malik रिप्लाई किए लक्ष्य को जब उनसे पूछा गया कि क्या आपने सच में तीन शादियां की है, क्योंकि रिसेंट में लक्ष्य ने ही उनपर रोस्ट बनाया था तीन शादी को लेकर के।
सोशल मीडिया पे एक खबर फैल रही थी भी आप तीसरी शादी करने जा रहे हैं।
देखो यार, समझ आनी चाहिए। मुझे लग रहा है कुछ लोगों को ना कॉमन सेंस नहीं है। जब हम वीडियोस बनाते हैं तो हम पहले बोले हम प्रैंक कर रहे हैं, पर उस चीज़ का ना दस बार सवाल पूछा जाता है।
बिल्कुल।
तो जब वीडियो शुरू होता है ना वहीं पे हमने बोला कि हम प्रैंक कर रहे हैं, तो कुछ लोग ना बार बार वही क्वेश्चन करते हैं, वही क्वेश्चन करते हैं। मुझे लग रहा है कि उनकी आंख में ना मोतियाबिंद है, उनको दिखाई नहीं दे रहा या फिर सुनाई नहीं दे रहा।
एक्चुअली कमेंट्स में बहुत सारे वो आते हैं ना कमेंट्स, तो मैंने आपको क्लियरली पूछा।
नहीं नहीं, देखो आप पूछ रहे हो, अच्छी बात है कि आपने अपने वीडियो पूरी नहीं देखी, पर मैं ये बात उनको बोल रहा हूँ जो वीडियो नहीं देखते और ऊपर ऊपर ही मतलब कुछ भी बोल देते हैं।
मैं भी ऑडियंस के लिए बत-
तो इसके रिलेटेड एक कंट्रोवर्सी और है यहाँ पर Armaan Malik जो कि एक सिंगर है वो अपने ट्विटर पर एक ट्वीट किए। तो यहाँ पर कहे कि इनको Armaan Malik बोलना बंद करो, इसका रियल नेम संदीप है और भगवान के खातिर मेरे नाम का मिसयूज करना बंद करो। जब भी मैं सुबह उठता हूँ तो इसके नाम के जो हेट आर्टिकल है वो देखने को मिलते हैं उनको। तो मेनली यहाँ पर वो यही कहना चाहते हैं कि जो youtuber armaan malik है उनका रियल नेम संदीप है और नाम सेम होने की वजह से जो भी hateful article YouTuber Armaan Malik पर बनते हैं तो उनका हेट कहीं ना कहीं Armaan Malik को भी देखने को मिलता है, सिंगर को। और इसके नीचे में कुछ लोग ये भी कमेंट कर रहे थे कि भाई नाम तो कोई भी कुछ भी रख सकता है अपना, सिर्फ एक नाम का एक ही इंसान हो ऐसा होना तो जरूरी नहीं है। और इसके ऊपर में Armaan Malik भी रिप्लाई किए अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड किए। तो यहाँ पर रिप्लाई किए कि एक ही नाम काफी सारे बंदे के हो सकते हैं और जो स्टेटमेंट उन्होंने अपने ट्विटर के ऊपर में दी है कि उनको घिन आती है Armaan Malik यूट्यूबर से। तो बाकी अगर आप चाहो तो उनकी कंप्लीट वीडियो जाके देख सकते हो और आप इस मैटर के ऊपर में क्या कुछ कहना चाहोगे अपने ओपिनियन कमेंट में बता सकते हो। तो चलिए अब हमारी अगली अपडेट के बारे में बात ले चुके हैं Manoj Dey और sourav joshi के बारे में। तो Manoj Dey अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर अपने व्यूअर्स से पूछे कि क्या उनको तेज यादव के साथ में कोई पॉडकास्ट करना चाहिए और इसके बाद में एक बंदा उनको यहाँ पर बोलता है कि sourav joshi से कीजिए, जिस पर Manoj Dey उनको रिप्लाई करते हैं वो छोटे चैनल्स पे नहीं आता। और जैसे कि आपको याद ही होगा कि पास्ट के टाइम पर Manoj Dey और sourav joshi का कंट्रोवर्सी होके रखा है, तो एक बार फिर से उन्हीं चीजों को यहाँ पर पॉपअप किया गया है। और इसके अलावा टॉक्सिक अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड किए जहां पर रोस्ट के व्लॉगर्स का एंड sourav joshi का। तो मैं भी शायद आप में से काफी सारे लोगों ने रोस्ट को देख लिया होगा, आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर से बताना।
और अभी sourav joshi के बारे में बात चलेगी तो बता दो कि sourav joshi अपनी थार को बेचने वाले हैं और इसका उन्होंने प्राइस रखा है पंद्रह लाख रुपए। तो गाइज क्या आप इस थार को खरीदने में इंटरेस्ट रखते हो, मुझे कमेंट में जरूर से बताना। आप में से कौन कौन चाहता है कि वो इस थार को खरीद ले। तो चलिए हमारी अगली अपडेट के बारे में बात ले चुके हैं mc stan के बारे में। तो रणवीर अलाहाबादिया के यूट्यूब चैनल पर हमें mc stan का पॉडकास्ट देखने को मिला, जहां पर बात हुई एमिवे बंटाई के बारे में। तो यहाँ पर mc stan ये बताया कि शायद एमिवे बंटाई के साथ में उनका कोलैब देखने को मिल सकता है।
एक डिनो जेम्स के साथ, एक आपके साथ, और हाल ही में मैं एमिवे भाई से मिला था और उनसे भी डीप कॉन्वर्सेशन करी है।
हाँ, हाँ। हाँ, शाहरुख। हाँ।
आप तीनों में ना मुझे बहुत कॉमनैलिटीज दिखती है, मतलब बहुत रियल मोमेंट्स देखे लाइफ में, ठीक है, प्रोसेस कर पाते हो राइटिंग की वजह से कि क्या क्या देखा है, वो थॉट्स है, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो आप तीनों, पर तीनों के तीनों बहुत मतलब सेल्फ अश्योर्ड हो, पता है कि जहाँ लाइफ को लेके जा रहे हो ना आप लेकर ही जाओ, बहुत ज़्यादा डिटर्मिनेशन है।
हाँ। हम्म। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
आ, और एक पॉजिटिव वाइब भी है तीनों में। आ, इनसे मिले हो आप?
नहीं।
एमिवे से नहीं मिलो? मेरे को पता है कि कुछ बीच में
हाँ, मतलब वो तो हो गया, मतलब वो सॉर्ट हो गया कभी, मतलब कभी ऐसे बात नहीं किया, लेकिन वो उनके वो लोग के साइड से भी नहीं है तो अपने साइड से अपन क्यों, मतलब ऐसा पर्सनली कुछ नहीं था ब्रो।
आ, आप दोनों बहुत रियल हो। हाँ यार।
और मैं मतलब ऐसा नहीं था कि डिस, डिस नहीं था ब्रो, बीफ था, बीफ अलग चीज़ है, डिस गाना रहता, बीफ मतलब नहीं क्या तेरी मेरी अभी खुन्नस नहीं क्या आंकड़े पे चालू है ब्रो नहीं क्या।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरा बीफ था उसके साथ क्योंकि थोड़े सीन्स हो गए थे, तो मतलब एक दो बार मेरे मैनेजर की बात हो गई थी शायद से, लेकिन मैंने नहीं किया ब्रो, अभी तक मिला भी नहीं वो बंदे को। इंशाल्लाह मिलेंगे कभी, तो ऐसा कुछ नहीं, दिल में कुछ नहीं आपले तो उसके लिए।
मिलना चाहिए यार, तुम लोग बहुत, दोनों बहुत अच्छे हो, जेन्युइनली दोनों दिल के साफ हो।
हाँ। हैं, आज भाई ने प्यार दिया था अपने को अभी बीच में भी देखा मैंने वो भी, हक के भाई ने मतलब <laughs> बहुत प्यार।
हाँ भाई, रैप में अभी कोलैबोरेशंस का टाइम आने वाला है।
<clears throat>
तो चलिए हमारी अगली अपडेट के बारे में बात ले चुके हैं ट्रिपल आर मूवी के बारे में। तो ट्रिपल आर मूवी को मिला है best international film award, so उनको मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेसन। और इसके अलावा तीन अवार्ड्स और मिले हैं हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन अवार्ड्स। और अभी मूवी के बारे में बात चलेगी तो यहाँ पर बात लेते हैं सेल्फी मूवी के रिव्यू के बारे में। तो इसके ऊपर में काफी सारे यूट्यूबर्स रिएक्ट किए, जैसे कि neon man ने अपने ट्विटर पर ट्वीट किए सेल्फी मूवी ठीक ठाक था, ओटीटी में देख लेना आराम से। और इसके अलावा thugesh अपने ट्विटर पर यह कहे कि वो अभी अभी सेल्फी मूवी को देखे, उनको काफी ज्यादा पसंद आई। और बात करें यहाँ पर triggered insaan की, तो वो अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी अपलोड की जहां पर बताया कि वो सेल्फी मूवी को देखे हैं और एक्चुअली में एक नाइस मूवी है ये। तो बस यार आज के लिए बस इतना ही, मिलता आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।